बात अगर अजीब चीज़े खाने की हो तो हमारे दिमाग में सब सब पहले चाइना कही नाम आता है और चाइना में जो क्रोणा वाले इस फेला हुआ है वो भी इन सब अजीब चीज़ों को खाने की वज़े से ही फेला है चाइना में इतना अजीब खाना खाया जाता है जिस ये सजा भुगत रहा है ब्लो फिश या पफर फिश दुनिया के सबसे डेड़ली क्रीशेर्स में से एक हैं क्यूंकि लगबग सभी ब्लो फिश में टेटरोडो टॉक्सिन होता है जो कि इंसानों के लिए बहुत ही डेड़ली है क्यूंकि ये साइनाइट से बारा सो कुना इतनी जिरली फिश खात इसे लेते हैं तो इसका जवाब ये है कि पहले इस फिश का जहर निकाला जाता है लेकिन ये काम हर कोई नहीं कर सकता इसे एक्सपर्ट शेफ तयार करते हैं जिने सालों का experience होता है लेकिन इससे खाने के लिए आपको शेफ पर पूरी तरह से भरू लेकिन अगर बाद चाइना की फूट की हो रही हो तो जी तो खराब हो गई चाइना के लोग पूरा लेम हेड भी खा जाते हैं ये आपको सुन्द में ही घिनोना लग रहा होगा लेकिन ये लोग इसे खाना पसंद करते हैं इससे सबसे पहले अच्छे से साफ किया जाता है फ स्नेक सूट दुनिया में ज़्यादा तो लोग स्नेक से डरते हैं क्यूंकि स्नेक एक बहुती खतरनाक और जरीला जानवर है लेकिन यहां बाद चाइना की हो रही है इन लोगों को इस बास से बिल्कुल भी फरक नहीं पड़ता कि चीज कितने जरीली और खतरनाक है इन लो को तब तक धुया जब तक पॉच्छी तरह से साफ नहीं हो गया इसके बाद उसने स्नेक को उपर से निचे तक चीन दिया इसनेक सूप को चाइना के सबसे लग्जिरियस डिशेस में से एक माना जाता है पहले इससे खाने का मज़ा सिर्फ अमिर लोगी ले पाते थे लेकिन अब नॉर्मल लोग भी इससे खा सकते हैं और चाइना में स्नेक को दवाईयां बनने के लिए यूज़ किया जाता है और क्रोना वारस जिस बिमारी भी हो सकती है स्कॉर्पियन जिन से लगभग दुनिया के सबी लोग बिरता है लेकिन चाइना वाले से भी खाजाता है चाइना में आपको स्कॉर्पियन तले हुए भुने हुए और कभी-कभी जिन्दा भी सर्विकी जाता है और इन्हे स्कॉर्पियन के रूप में सर्व किया जाता है और इन्हे स्कॉर्पियन के स्टिंग भी रिमूव नहीं किया जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हीट में जाने के बाद इनका जहर खतम हो जाता है चाइना में स्कॉर्पियन्स को मेडिसन के लिए भी यूज किया जाता है इसलिए ये आपको ज़रा तर एस्टोरेंट्स में देखने को मिल जाते हैं लेकिन इससे घर पर गुक ना करने की इड़ाइस दी जाती है ये वीडियो गयंग नन्ग गयंग मार्केट की है जो कि चाइना में इस वीडियो में स्कॉर्प शुर्पियर आरे देखना जाता है और फिर उन्हें टेपल पर रख दिया जाता है और फिर एक आद्मी इसे जिंदाई चॉप करने लग जाता है इसके बाद इस squid को peeling machine में डाल दिये जाता है squid का nerve system बहुत ही complex होता है और इसके दो तियाई neurons उसके tentacles में होते हैं इसलिए इन tentacles का आप चोप होने के बाद भी move करते हुए देख सकते हो और यह ऐसे ही plate में सबब की जाते हैं जो की plate में भी हिलते ही रहता है और जब इनसान इसे खाता है तो यह उसका गला भी चोप कर सकता है इसलिए यह dish खाते हुए इससे ज़्यादा चबाने के advice दी जाती है यह भी एक बहुत भी danger food है चाइना वाले danger food पर पूरा टीवी शोव बना सकते है इस वीडियो में आप दिख सकते हो कि कैसे चाइना के लोग शेंजन के एक market में street food का मज़ा उठा रहे हैं पहले आप black stinked tofu को देख सकते हो जो सुनने में इतने बुरे नहीं लग रहे हैं ऐसा माना जाता है कि इन tofu से कचरे के समय लाती है ये सुनकर ही घिंदाती है कि कोई इनसान ऐसी चीज़ के से खा सकता है जिसमें कचरे के समय लाती हो और इस वीडियो में आप चाइना के street food में दूसरे जनवरों को भी शामिल दिख सकते हो जिनमें कन खजूरे gross opards sea serpents spiders, कुछ अजीब तरह के bugs और यहां तक कि ये लोग बिच्चों को भी नहीं चुड़ते है और ये सब देखकर इसा ही लगता है कि ये लोग किसी भी चीज़ को खा सकते है हम सभी को ये बात पता है कि इंसान है एक ओम्निवर है लेकिन चाइना ने इस बात को जादे सिरियस की ले लिया फूड जितना खतर्माक हो चाइनीज को उसा खाने में उतना ही ज़्यादा मज़ा आता है क्यूंकि उन्हें खतर्नाक चीज़ते खाने की excitement रहती है ऐसी इनकी एक डिश सनाजी होती है और आपको ये जानकर हिरानी होगी कि ये ओक्टूपस जिंदा ही खाजाते है ये डिश इतनी ताजी होती है कि आपके प्लेट में जिंदा ओक्टूपस से आपको दिया जाता है इससे सीसा मॉयल और टोस्टेट सीसम सीड्स के साथ दिया जाता है लेकिन इससे खाने में बहुती बड़ा खत्रा होता है क्योंकि ये आपके हलक में अपने टेंटिकल्स से गरीब बना सकता है जिससे इंसान का गला चोक हो सकता है ये कलरफुल क्रियेचर जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये एक जैंट रेंबॉल उपसचर है ये कलरफुल और खुबसूरत होता है इससे देखकर इससे लगता है जिससे की किसीने इस पर आर्ट बनाया हुआ हो इसका लाम इसके उपर विल्कुल सूट करता है जैंट रेंबॉल उपसचर को जापान, हैलेंड और चाइना जैसे देशों में बहुत इशोक तो सब खाया जाता है ये डीश दुनिया के सबसे महिंगे खाने में से एक है इसकी एक प्लेट के लिए आपको 42,000 रुपे खर्च करना पड़ेंगे क्या आप इतना पेशा एक जाइन ट्रेंड बॉल आपस्टर को खाने के लिए खर्च कर सकते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताना आज तक तो हम यही जानते थे कि क्रोकोडाल इंसन वो खाजाता है लेकिन चाइना वाले क्रोकोडाल को भी खाजाते हैं चाइना में लोग भुना हुआ क्रोकोडाल मीट खाना पसंद करता हैं लेकिन यह स्रिफ टेस्ट के लिए नहीं होता इससे खाने के कई हल्थ बेनेफिट भी हैं क्रोकोडाल से करे डिशिस त्यार की जाती हैं जिन में क्रोकडाइल करी, क्रोकडाइल टेल स्टेक और क्रोकडाइल सूप भी तियर के जाता है आप और हम जब भी घुमने के लिए बाहर जाते हैं तो हमारे आसपस स्ट्रीट फूर्ड पर समोसा, केचोरी और वड़ापाउ जिसे चीज़े मिल जाती है लेकिन जरा एक बार चाइना के स्ट्रीट फूर्ड तो देखिया है